पहली बारे कि इतिहास में हो रहा है कि गुरु पूजा जो है टीवी के माध्यम से मनाई जा रही है और जो एक भक्त की जो आशा होती थी कि हम अपने गुरु महराजी के चर्णों की वंदना करें उनके शाक्षा दर्शन करें वो इस बार सभी बाइब जी महात्मा जी तथा प्रेमी गण इस बात को बहुत मिस्स कर रहे हैं लेकिन इसलिए कहा गया है कि मन इच्छा होत नहीं हरी इच्छा ततकार कि हमारे मन की जो इच्छाएं होती हो तो होनी पाती लेकिन जो प्रभू की इच्छा होती है वो तुरंथ हो जाती है तो शैद प्रभू परमात्मा की इस समय इच्छा हो कि ऐसा समय आ गया है पूरे विश्व में कि इस करोना की महमारी के कारण आज सब लोग जो प्रेमी गण हैं दर्शनों से वंचित हो रखे हैं एक बहुत लंबा समय हो गया है होली के बाद कोई भी पर्भ नहीं मना पाए ना पैसाकी हो पाई ना गंगा देशरा हो पाया और ना गुरु पुजा हो पाई और आगे भी ये महमारी कितने महने चलेगी इसका भी कुछ पता नहीं है क्योंकि जब तक इसकी वैक्सिन ही बन जाती तब तक ये महमारी जो है मल्टिपल होती जा रही है और अभी तो कहा जा रहा है कि इस महने और अगले महने तक ये महमारी अपने चरम सीमा तक पहुचेगी क्योंकि इसका वायरिस जो है बरसात में या नमी में जो है जादा समय तक जो है जीवित रहता है तो इसलिए जादा लोगों को फैला पाएगा लेकिन हमको इस महमारी से इतना भैबीत नहीं होना है हम लोग भी सब लोग इस महमारी से गुजर चुके हैं और जो है सबसे पहले तो मैं उन सभी रेविगर्णों को बाई जी महात्मा जी जो भी और हमारे जो स्वजन थे रिष्टेदार थे मिलने वाले थे, पॉलिटिकल हों, चाहे वो पारवारिक हों, सब लोगों ने जब हम लोग को कोई बीमारी हुई, हम लोग हॉस्पिटल में थे तो दिन रात पिचारों ने प्रातना करी, दुआई करी, चाहे वो मुस्लिम भाई थी, उन्होंने अपने मस्जिदों में नमाजे जो अपनी तरफ से जितना भी कर सकता था, उन सब ने हम लोगों के प्रातना दुआएं करी, तो सबसे पहले मैं उन सब को पुरे परिवार की तरफ से हिर्दै से आभार परकट करती हूँ, और आप सब लोगों की जो दुआएं थी, जो प्रातना थी, उस दुआ प्रातना करा हैं, तो उसकी इतनी अधिक शक्ती हुई कि हम सब लोग जो है, इसका करोना की महामारी से हम लोग बहार निकल आए, गुरु महराई जी की इच्छा, मात्या जी का आशिरवाद, सब का आशिरवाद था, देवी देवताओं का सब का आशिरवाद था, हमारे पूरूजो जो बचे मैं इसमें इसलिए बताना चाहती हूं कि आज गुरु पूजा के पर पे लाखों भक्त इस बातों जो सुन रहे होंगे, तो उन्हें भी जानकारी मिली बहुत जरूरी है, क्योंकि हम किसी को बताएंगे, तो किसी दस आदमी को बता देंगे, पर पांच को बताए क्योंकि यह जो बीमारी है, इतना इससे डढ़ने की आशकता नहीं है, जिस प्रकार से इसको इतना ज़्यादा भैबीत कर रखा है, यह भी एक तरह का एक वाइरल है, और वाइरल हमाई शरीर में आता है, और जो है, इसको हमने केवल मॉनिटरिंग यह करनी है, कि आपकी ज लेवल ओक्सीजन सही है, आपको कोई परिशानी नहीं हो सकती, आप यंग है, आपकी अंदर इम्मुनिटी है, और आप लोग जो के अंदर अगर कोई जैसी बीमारियां और और बिमारियां नहीं हैं तो आपको किसी बात का डर नहीं है लेकिन अगर आप काफी व्रद्ध हैं आपको अस्तमा की बिमारी है या कोई cancer patient है या कोई heart patient है या किसी को kidney की problem है स्वांस की problem है तो उनके लिए जरूर ये जो है ये बिमारी जो है जानलेवा साबित हो जाती है इसके अलावा हमको hospital में एक बात पता चली जो कि हमने देखा अमूमन जो है चाहे हो daily हो चाहे कहीं भी हो या देरादून के किसी भी hospital हो में इस बात की जो है उसका इलाज नहीं किया जा रहा है केवल रिशिकेश के aims में जब वहां गय तो वहां के doctors ने हम लोगों को बताया उन्होंने जब वो blood निकाल रहते तो उन्होंने कहा कि हमने क कहते कि इसमें जो है blood ठीक हो जाता है और जब blood ठीक हो जाता तो उसका clot बन जाता है वो clot चाहे माइन में जाए चाहे हाट में जाए तो उसी समय तुरंत जो है उस आदमी की death हो जाती है तो इसलिए जो है इसको test किया जाता है इसको कहते हैं D-dimer test इस D-dimer test में जब व्यक्ति का blood लिया जाता है उसके counts देखे जाते हैं अगर 1000 के count से अगर वो नीचे होता है तो आप सेफ हैं लेकिन आपका 1000 से उपर है तो आपका blood निश्चे तुरुप से ठिक हो रहा है वो clot उत्पन कर सकता है तो उसके लिए जो है पेट में injection लगाते ह हैं लेकिन वो किवल 4 दिन लगाते हैं चार दिन के बाद उसको नहीं लगाया जाता फिर ब्लट निकालके तेस्किया जाता है और फिर अगर देखा जाता है अगर तो फिर नहीं लगता है तो जो था क्योंकि वहाँ के डॉक्टर सने हमें बताया बड़े अच्छे डॉक्टर से और बहूट तो उन्होंने हमें बताया कि पहले जो थि ज ओरी थी वा सांस घुतने से अहीं लेकिन उसके बाद गया कि कही theoretical साब्सक्राइब थी नंसी सांस की कोई प्रॉबम नीथी फिर भी जो देथ होरी थी जूँ नहीं की यह लगें तो नहीं सैंट बने पाए जिसके लावा भी जिद जब तो डॉक्तर स्क्राइब करते हैं तो यह नहीं स्टडी में आया है तो वह टैस्ट कर रहे थे और वह यंग भी हो पच्चा बहुत जरूरी है कि हम को यह बात पता होने चाहिए आप किसी भी लैब में जाके वहां के आप उनके जो होते लैब ऐसे उनको बुला सकते हैं घर में घर में आपको ही टैस्ट हो जाता है घर में इंजेक्शन लग सकता है इसमें ऐसे कोई बात नहीं कि आपको होस्पिटल में ही एडमिट होना पड़ेगा तो यह सब कुछ बात बाकी इसकी कोई दवाई नहीं है कोई होस्पिटर में कोई दवाई नहीं दी जाती बस आपको एक कमरे में बंद कर दिया जाता है जिस कमरे में ना कोई windows होती है अगर windows होती हो तो बंद है कांच की windows बंद है क्यूंकि आज कल AC ड़क लगे रहते हैं ले तो आदमी mental tension में ज्यादा रहता है क्योंकि आप पर अगर कोई symptom नहीं है कोई बुखार नहीं है कोई खासी नहीं है कोई जुखाम नहीं है यह बॉटी एक नहीं है लेकिन आपको किवल एक बैड में ही पड़े रहना पड़ता है यह सबसे ज्यादा mental टॉर्चर होता है आप नी निकल सकते, कुछ नहीं कर सकते, तो एक तरह से जैसे जिल में के दी रहता है, वैसे एक रहना पड़ता है, तो यह बी एक नए तरह का एक जीवन में धूख अनुभाव था और गश्यवन में सुख दूख सास्चन में इसह बताये मदना जाता है जीवन है जब मनुष्टन मिला है तो घीवन में शूख भी आएगा दुख भी आएगा अच्छे दिन भी आएए बुरे दिन भी आएगे तो लेकिन यह जो है है यहाए उन्तर होता है कि उस समस्या को वह आसानी से उसको स्विकार कर लेता है उसको निप्टा लेता है तो जीवन में तो ये एक करम ये चलता आ रहा है और जब मनुष के जीवन मिला है तो उसमें भी ये सब जीवन में आएंगे कभी किसी ने नहीं सोचा था कि ऐसी महमारी भी आएगी और इससे हमें जूजना पड़ेगा लेकिन आया लेकिन इस समयस्या से जूजने से अपने मनोबल को आप उचा बना के रखे पॉजिटिव थिंकिंग बना के रखे नेगिटिविटी नहीं आने दें जिस परकार से हम देखते हैं कि भाई सूरज इतना चमकता है कितने उसके अंदर प्रकाश है लेकिन जब बादल आत से पहले की तरहीं चमकने लगता है तो ठीक इसी तरह से हमारा एक मानव का जीवन भी है आदमी जी रहा है लेकिन कुछ समय के लिए दुख्य बादल भी उसके जीवन को ढख लेते हैं उसके सुखों को ढख लेते हैं लेकिन आदमी को निराश नहीं होना है उससे उससे कर मुकाबला करना है और कुछ समय के बाद जैसे इसका कहते हैं 14 दिन तक इसका असर होता है 14 दिन तक दूसरे को एफेक्ट कर सकता है इसलिए 17 दिन का क्वारिंटीन रखा गया है कि 10 दिन आप हॉस्पिटल में रहे और 7 डेज आप घर में क्वारिंटीन रहे वह इसलिए रह कोई ऐसे बीमारी नहीं रहे और उसको कुछ नहीं लगता है कि मेरि सांस लेने में मुझे तकलीफ हो रही है तो वह व्यक्ति अराम से अपने घर में क्वारिंटीन रह सकते अपने लेकिन फिर इमांदारी के साथ क्वारिंटीन रहना है अपने कमरे में रहना बाहर नहीं जाना अपनी बरतन अलग रखने अपने कपड़े स्वेब दोने अपने कमरे की खुछ सफाई करनी है अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हम दूसरों को एफेक्ट करेंगे और उसके बाद जो है आप अपना चाहे तो प्राइवेट जो लैब हो हैं आप जो है अपने परिवार के साथ रह सकते हैं तो यह जीवन में ऐसा होता कि जीवन में सभी रंग हैं हर रंग हैं तो हर रंग जो है यह देखने का भी एक मौका मिल गया ऐसी बात भी बहुत से प्रेमी लोग भाई जी महात्मा जी सब बड़े दुखी हो रहे थे और फिर जो है सब हम सब लोग सबस्वस्त लाप्राप्त कर रहे हैं तो आप लोग भी अपने घरों में रहके सावधानी बढ़ते बाहर जाए तो मार्स लगा लें और ज्यादा सोशल डिस्टिंसिंग का आप लोग जो है ध्यान रखें और अभी तो आगे भी कई महने ऐस से गुजारने हैं तो खुब जो है सथ्संग का श्रवन करें आज कल तो मीट यूट्यूब के द्वारा जो है टीवी के द्वारा जो है सथ्संग की प्राप्ती होई रही है और जल्दी से यह करोना का बादर चटेगा तो आपको भी गुरु माराजी के दर्शन का लाप भ कितनी ही मुस्वते की उनाये, कितनी ही तकलीफ की उनाये, कितनी समष्य adapt क्यूस्य के विप लेकिन हमें अपने गुरि माराजी के चर्णूに सथ्क हम आइंट होई है और ये भक्त के पहचान है, भक्त की पहचान क्या होथी हो हर समय में, कठिन से कठिन समय में वो अपने गुरु महराजी का साथ नहीं छोड़ता है वो अपने गुरु महराजी के प्रती जो उसकी भक्ती होती है उसके प्रती जो श्रद्धा होती है उसके प्रती जो प्रेम होता है उसके प्रती जो विश्वास होता है उसको कभी नहीं छोड़ता है जो सच्चा भगत होता है जो सच्चा शिश्य होता है और जो बिन पेंदे के लोटे के समान होते हैं जरासा दुख आया जरासी समस्या आई जरासी कोई विमारी आई तो वो जो है वो अपना साथ छोड़ द हो इसलिए हैं कि पुराणों से जो है सुन्ते आrene कि जो भगत है उने का नाम ऩ। अब भगती नwegen इतनीत्ना याद करता है अज हम क्यों क्यों मीरा भाई को याद जो है भगत्यवान dan क्यों हम सहजोबाई को याद करते हैं क्यों आप लहना को याद करते हैं इसलिए तो याद करते हैं कि उन्होंने हर समय पे हर मौके पे जो है अपने गुरु महराजी के साथ को नहीं छोड़ा और जो उनकी आज्या होती थी उस आज्या में रहके उस आज्या रूपी किले में कपई है कि अंगे अपना जीवन यापन किया कि अरुणी ने जू कि tu थंड में भी देखो अपने गुर्ण की बात को माना बहुत शिश्रिफे अन्होंने उस बातको तो तूट गई बारिश के कारण और बहों तो बहुत कोशिश करता है कि मैं इस मेल को बनालू लेकिन तीव बार इंधकत इतना तेज बहां था कि वह बार नहीं पा रह डيل तो अंत में कहता कि वह ऑल मैं कैसे कि रुकूं गूर्माराछ की तो रह Myth लेट जाते हैं उत्ती ठंड में बरसात के समय में स्वेम उसमें लेट जाते हैं और उस खेत की रक्षा करते हैं सुबह गुरु माराज देखते हैं कि अरे मेरा भक्त अरुनी तो अभी तक पहुचा नहीं है और शिश्यों से पूछते अरुनी कहा है वो दिखाई नहीं दे और G 이제 वो माराज आपने तो जो क是的 की कि खेत को देखाव करह उसकी जो बाड़ जय वेट फब टोणक्तनी नहीं है तो वहां गया था अबी तक नहीं लोटा तो गुरु माराज को मजुचा होती है तुरन्थ जाते हैं खेट की तरफ जाते तो क्या देखते हैं कि बेसुद हो के क्योंकि बारिश से ठंड से वह भी होश हो गया था लेकिन वह अपने मेड में जो है लेटा हुआ है और सारा खेट जिसके कारण बजिया तो गुरु महराच उसको उठाते हैं उसकी भक्ती से बड़े प्रसन होते हैं उसको गले से लगाते हैं कहते हैं आज से तेरा नाम सारी विश्व में जो है भक्त अरुनी के नाम से जाना जाएगा आज आप मुस्त अरुनी को याद करते हैं अर्जुन को याद करते हैं जिसन उन्हें कृष्ण की भक्ति करी और कितने सस्राण् वालों ने उन्हें कष्ट दिया लेकिन उसक्रक्षों से वो कभी डरी नहीं कभी सेही नगी मैं कि हमेशा अपने कृष्ण की के रोड़ी और итай-is जो है क्रिष्ट के अंदर ही समा घई तो यह जो हमारे भक्त हुए हैं उन भक्तों से गुरू-म भराजी के गुरु Nie हैं, जिस घुन्य हमे क्तवर से ये गुरू-भक्त है है हम भी उन्हीं के तरह इसकलिकाल में भी ऐसे गुरू-भक्त बन के दिखाएं मैं, तो हमको भी जो है ऐसे कठिन समें में मैं मानती हूँ कि सब लोग के बड़े दिल विधित हैं कितना लंबा समय है वो गया में दर्शन नहीं हो पारें लेकिन आपको देखे इसका लीकाल का भी अच्छा इसका भी तो एक लाब है पहले तो ऐसा होता नहीं था लेकिन आपको इस कालिकाल में टीवी का तो माध्यम है, टीवी के माध्यम से आपको गुरुमराजी के दर्शन हो रहे हैं, ससंग भी मिल रहा है, यूटूब है, कितने आज कल पता निंग क्या क्या चल गया है, फेस्टाइम है, ये सब कुछ है, कितने होते हैं उसमें जो है आप सब लोग के पुराने सत्संग भी सारे कुछ आप लोग देख रहें नहीं जो सत्संग होते हैं वो भी आपको देखने को मिल रहा है तो यह भी इसकी एक कली काल में बहुत सी बुराइब बताई गई हैं लेकिन इसका एक लाब भी है जैसे कि मैं बताओं कि करोना से कहते सबस्टैं नहीं की घुडिवान खा़ते हैं लेकिनशारइब लिएे मेरे पाऊं का दर्द ढूर्भ वापिस आगया तो मैंने पहले यह चैनौना- जबहाराज की दर्शन सत्संग कर लेते तो करोना से एक लाब यह भी था का रोड़ से लोग डर रहें बहबीत हो रहें लेकिन उसमें उसका प्लस पॉइंट यह भी था कि शरीण में डर्दी पहुंच जाता है तो यह जीवन के क्रम को इस जीवन को यही तो जीवन है और क्या जीवन है और जीवन को चाहे अच्छे दिनों बुरे दिनों सुखो दूखो मुझसे बते आए ना आए हर हर समय में सम में सस्थिति में विशम में कैसी भी पर स्थिति वहीं बुरी प्रस्थिति आ हम अच्छा जीवफне कर रहे हैं इसलिए प्रभू परमात्मा को गुरुमाराजी को हमेशा धर्णेवाद दो कि आपने एतना अछ्छा हमको समय दिया इतना अच्छा में सथसंह आप दे रहे हैं इतने अच्छा हमें दर्षन दिये इतने अच्छा आप सब कुछ हमारे जीवन में कर रहे हैं तो कभी अगर थोड़ी सी परिशाने मुझसे बित्याएं तो उसको भी जो है हस कर आप जो है गुजार लें और हमेशा गुरु महराजी का निरंतर जो है सुमिरन करें निरंतर उनका ध्यान करें और जो है अब आप तो समय समय दिय करdas की आप जोड़ी आवा है क्योंकि अदिकतर जोब्स वेए कि वर्परहुंंतृ आप घर से काम कर रहें हैं तो कितना आना जाना कोई तो कितने किलो میटर अपने आफिस के लिए जाता है, कितना लंबा समय निकाल देता है, आफिस के आने जाने में घंटो निकाल देते हैं, तो सारा समय तो आपका बच रहा है, तो जितना समय आपको बच रहा है, तो आप भजन में करिए, सुमिर में करिए, दरवार के अच्छा साहित है, उस साहित को थके आते हैं कौन हम भजन कहां से करें कैसे करें भजन है लोग कहते थे इतना हमें काम है इतना काम का बर्डन हम भजन नहीं कर पाते लेकिन जो है आप तो है आपको भूत अच्छा समय मिल रहा है उतना आपको जो आने जाने का बच रहा है समय बच रहा है तो बचेवे समय क ुआ आप गुरु माराज की भक्ति में भजण में सुमिरण में उसको लगाए तो हमारे जीवन का कल्यान होगा और हम इस जीवन से भी तर सकते हैं और जो है thinking वह स्लोग में भी हम रउब हम इस लोग को हम पुमने प्राप्त कर लेकिन अब हम तो यह है उस परलोग की हम प्राप्ति कर सकते हैं जिस धाम में जाने के बाद, भगवाश शृक्रिष कहते हैं, जो जीव पशना रापिता बिर लॉटता नहीं है, तो हम अच्छे सत्करब करें, अच्छे देखें आड़ोस परोस में अगर कोई जिसको जरूरत है उसकी जरूर आप पूरा करें यह नहीं है अगर हमने दूरोटी खाई कि अगर की डूसा का है तो उसको भी हम दोटी अगर हम देच चते हैं हमारी अंदर शंता है हम डे सकते हैं तो जरूर समय कई लोग इतने असाहब हो चुके लोगों की नौक्रिय चली गई हैं लोग बहुत बेरोजगार हो गए हैं तो जितनी भी हम किसी की भी कितनी मदद कर सकते हैं आप एक व्यक्ति की मदद कर सकते हैं एक व्यक्ति की करें जो व्यक्ति दो की कर सकता दो की करें जो पांच की कर सकता पांच की करें लेकिन हम जरू भी मदद कर सकते हैं उनकी जरूर मदद करें यही सबसे बड़ा इस समय जो है पुन्य का काम होगा और यही सबसे बड़ी मानवता सबसे बड़ी इंसानियत यही है कि हम ऐसे कठिन समय में हमारे पास तो दो रूटी है खाने के लिए कि हम एक रूटी दूसरों को भी खाने के करें तभी हमारा निश्चे तुर्प से हमारा सब कल्यान होगा और आप सब लोग जो है खूब गुरु महराजी की भक्ति करें गुरु महराजी का सुम्रन करें और जिस प्रकार से आपने जीवन वैतीत किया है उसी प्रकार से आगे भी अपने जीवन को इस प्रकार से और त प्रसंद करेंगे तो निश्ची रूप से हमारे जीवन में खुश्याली खुश्याली होगी इसलिए आप लोग खुब भजन सुम्रण करें